आज आप सभी बहुत संयम के साथ जी रहे हैं, मर्यादा में रहकर परवत त्योहार मना रहे हैं, इसलिए जो लड़ाई हम लड़ रहे हैं, उसमें जीत भी सुनिस्सित है। पहले दुरगा पंडाल में मा के दर्शनों के लिए इतनी भीर जुट जाती थी, एक दम मेले जैसा महावल रहता था, लेकिन इस बार ऐसा नहीं हो पाया। पहले दसेरे पर भी बड़े बड़े मेले लगते थे, लेकिन इस बार उनका स्वरूप भी अलग ही है। राम लिला का त्योहार भी उसका बहुत बड़ा आकर्शन था, लेकिन उसमें भी कुछ ने कुछ पाबंद्या लगी है। पहले नवरातर पर गुजरात के गरबा की गुंज हर तरप चाही रहती थी। इस बार बड़े बड़े आयोजन सब बंध है। अभी आगे और भी कई परव आने वाले है। अभी इद है, शरत पुर्णेमा है, वालमी की जैनती है, फिर धन्तेरस, दिवाली, भाय दूज, छठी मैया की पूजा है, गुरु नानक देवजी की जैनती है। कोरोना के संकटकाल में हमें संयम से ही काम लेना है, मर्यादा में ही रहना है। साथियों, जब हम त्योहार की बात करते हैं, तैयारी करते हैं, तो सबसे पहले मन में यही आता है कि बाजार कब जाना है, क्या-क्या खरीदारी करनी है। खास कर बच्चों में तो इसका विशेश उत्सा रहता है कि इस बार त्योहार पर नया क्या मिलने वाला है। त्योहारों की ये उमंग और बाजार की चमक एक दूसरे से जुड़ी हुई है। लेकिन इस बार जब आप खरीदारी करने जाएं तो वोकल्फ और लोकल्फ का अपना संकल्प अवश्य याद रखे। बाजार से सामान खरिदते समय हमें स्थानिय उत्पादों को प्रात्फिक्ता देनी है। साथियों त्योहारों के इस हरसोलास के बीच में लोकडाउन के समय को भी आद करना चाहिए। लोकडाउन में हमने समाज के उन साथियों को और करिब से जाना है जिनके बिना हमारा जीवन बहुत ही मुश्किल हो जाता। सफाई कर्मचारी, घर में काम करने वाले भाई बहन, लोकल सबजी वाले, दूद वाले, सिकुरिटी गार्ड्स इन सब का हमारे जीवन में क्या रोल है हमने अब भली भाती मैसूस किया है। कठीन समय में ये आपके साथ थे, हम सब के साथ थे, अब अपने परवों में, अपनी खुशियों में भी हमें इनको साथ रखना है, मेरा आग्र है, जैसे भी संबव हो, इन्हें अपनी खुशियों में जरूर शामिल करिए, परिवार के सदस्य की तरह करिए, फिर आप दे झाल झाल झाल